Hi viewers, welcome back to my channel. यह एपिसोड इस ड्रामे का लास्ट एपिसोड होने वाला है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब शन मोयाओ चीशन को कहता है कि वह हार गया है, जिस पर चीशन कहता है कि ऐसे कैसे, अभी तो मैंने अपना वार किया ही नहीं है। और वह चाकू लेकर शन मोयाओ की तरफ बढ़ता है कि तभी शिंतोन भागती हुई वहाँ आती है और चीशन को रोकती है और कहती है कि उसका खेल अब ख़त्म हो गया है, तो जितनी जल्दी हो सके वो शन मोयाओ को छोड़ दे, क्योंकि उसने पुलिस को फ़ोन करके यहाँ बुला लिया है और पुलिस कभी भी यहाँ पहुँचती होगी। जिस पर चीशन कहता है अच्छा तो तुमने पुलिस को फ़ोन कर कर बुला लिया है, अगर तुमने पुलिस को फ़ोन किया होता तो अब तक तो पुलिस यहाँ पहुँच जाती। तो चलो मैं बताता हूँ कि यह सच क्या है, तुमने पुलिस को फ़ोन किया ही नहीं है, क्योंकि तुम्हें अच्छे से पता है कि शन मोयाओ मुझे कभी भी ख़त्म कर सकता है और अगर पुलिस यहाँ आई तो शन मोयाओ भी ख़तरे में पड़ जाएगा। फिर शन मोयाओ उसे शिंतोन को छोड़कर जाने के लिए कहता है, लेकिन चीशन नहीं मानता और कहता है कि पहले मेरे सामने घुटने टेको और भीख मांगो, तभी मैं शिंतोन को छोड़ूंगा। फिर उसके बाद शन मोयाओ उसके सामने गिड़गिड़ाता है और घुटने टेकता है। वहीं दूसरी ओर शिंतोन उसे रोते हुए यह सब करने से मना करती है। जब शन मोयाओ उसके जूते तक पहुंच जाता है तब चीशन ज़बरदस्ती शिंतोन को किस करने लगता है कि तभी शन मोयाओ खड़ा हो जाता है और उससे आधा चाकू छीन लेता है। अब दोनों चाकू एक दूसरे की तरफ मारने की कोशिश करते हैं और तभी शन मोयाओ चालाकी से चीशन के सीने में आधा चाकू घुसा देता है और कहता है कि यह अभी एक इंच की दूरी पर है, इसलिए तू मरेगा नहीं, क्योंकि तेरे गुनाहों की सज़ा तुझे अभी जेल में काटनी बाकी है। फिर चाकू लगते ही चीशन वहाँ से गिर जाता है और शन मोयाओ भी गिर जाता है। शिंतोन उसे गोद में लेकर रोने लगती है और कहती है कि तुम्हें मैं कुछ नहीं होने दूंगी, मैं तुम्हारी ब्लीडिंग रोकती हूँ। जिस पर शन मोयाओ उसे कहता है कि बुद्धू, मैंने तुम्हें घर पर रुकने के लिए कहा था पर तुम नहीं मानी और यहाँ आ गई। फिर शन मोयाओ को शिंतोन कहती है कि अभी फ़िलहाल तुम चुप हो जाओ और मैं एम्बुलेंस को फ़ोन कर रही हूँ। वह एम्बुलेंस को फ़ोन करती है और वहाँ फटाफट आने को कहती है। उसके बाद शन मोयाओ उसके फेस पे हाथ रखकर कहता है शिंतोन डरो मत, मुझे कुछ नहीं होगा। जिस पर शिंतोन भी रोते हुए कहती है हाँ मुझे पता है कि तुम ठीक हो जाओगे। और तभी यह कहकर शन मोयाओ अपनी आंखें बंद कर लेता है, जिस पर शिंतोन उसे पुकारती है कि तुम सो नहीं सकते इसलिए जागो प्लीज़, मैं तुम्हें बचा लूँगी, प्लीज़ अपनी आंखें खोलो, देखो एम्बुलेंस यहाँ आती होगी। लेकिन शन मोयाओ की तरफ से कोई भी जवाब नहीं आता है और अब शिंतोन और भी ज़्यादा रोने लगती है और फिर से शन मोयाओ को उठने के लिए कहती है, पर शन मोयाओ की तरफ से कोई हलचल नहीं होती है। उसके बाद चीशन को उसके किए की सज़ा मिल जाती है और उसे जेल में डाल दिया जाता है। अब कुछ दिन बाद शिंतोन वाइट रोजेस का बुके फ्यूनरल यानी कब्र पर चढ़ाने के लिए तैयार कर रही होती है कि तभी उसकी सर्वेंट वहाँ आ जाती है और उसे कहती है मिस शिन, फ्यूनरल पर जाने का वक्त हो गया है। अब शिंतोन फ्यूनरल के लिए निकलती है और उसके सामने बॉडीगार्ड आता है और कहता है मिस शिन, मैं आपको लेने आया हूँ। जिस पर शिंतोन कहती है कि तुम लेट हो। फिर शिन मोयाओ कहता है मैडम मैं लेट नहीं हूँ बल्कि आप लेट हैं। और दोनों के दोनों अब मुस्कुराते हैं और फ्यूनरल के लिए निकल जाते हैं। इसी के साथ हमें पता चलता है कि शन मोयाओ को कुछ नहीं हुआ था और यह एक हैप्पी एंडिंग है।